यूपी के अम रोह जिले में इन दिनों एक वेडियो तेजी से वाइरल हो रहा है या बुलोरो कार इस्टंट बाजी से जुड़े माम लोका है इसमें साफ तोर पर देखा जा सकता है कि गाड़ी के बोनट पर बैट कर बर्थडे मनाया गया इस दोरान गाड़ी के बोनट पर एक महिला भी बैठी दिखी उसके साथ एक शक्स भी है साथ ही केक काटने के दोरान पास में कई लड़कियां खड़ी है ताजा मामला डिडॉली थाना के नेशनल हाइवे का है यहां नेशनल हाइवेर 9 पर महिला और एक शक्स बोनट पर बैठा नजर आ रहा है वही कार चालक से लेकर कार में सवार सभी बाहर निकलते नजर आ रहे हैं इस स्टंट बाजी के तीन वीडियो अलग-अलग वाइरल हो रहे हैं एक वीडियो में बोनट पर एक लड़की और एक व्यक्ती बैठा हुआ है जबकि दूसरे वीडियो में केक काटा जा रहा है और तीसरे वीडियो में सड़क पर लड़कों के साथ लड़कियां गाने की धुन पर थिकरती नजर आ रही है इस स्टंट बाजी में कई लड़कियां भी शामिल नजर आ रही है जिसका वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है इस घटना का वीडियो वाइरल होने पर पुलिस हरकत में आई है और गाड़ी को पकड़ कर सीज कर दिया है घटना को लेकर अमरोहा सरकिल विजय कुमार राणा ने बताया कि थाना डिडोली शेत्र में नेशनल हाइवे 9 पर एक बुलोरो गाड़ी पर कुछ लोग स्टंट बाजी करते दिखाई दिये वीडियो के आधार पर जाच करते हुए गाड़ी को सीज कर दिया गया है मामले की गंबिर्दा की जाच की जा रही है फिलहाल इस घटना का वीडियो वाइरल होने पर पुलिस हरकत में आई है और गाड़ी को पकड़ गर सीज कर दिया है और आगे की कारिवाई करने में जुट गई है पंजाब के सरी टीवी के लिए आम रोह से ही मुहम्मद आसिफ की रिपोर्ट हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद